इस्टार्ट अध्यक्च महोदे कभी किसान को सूखे की मार पड़ती है तो अब कुदरत ने बेमौसम बारिस और ओला ब्रश्टी के कारण किसानों के सामने संकट खड़ा कर दिया है कितना नुकसान हुआ है अभी इसका अंदाज नहीं लगाया जा सकता है वहे नुकसान उस समय हुआ जब माना जा रहा था कि इस साल भसल बहुत अच्छी होगी पिछले कुछ समय से किर्सी विकासदर ठीक ठीक ढंग से बढ़ रही थी इस साल इस पर मौसम की मार पढ़ सकती है ऐसा मालूम हो रहा है कि ओधोगेक बिकासदर के मूर्चे पर आसार अच्छे नजर नहीं आ रहे लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है हर कुछ साल बाद कहीं ना कहीं ऐसा हो जाता है और ऐसे मौके पर किसानों को राहत देने का कोई इस्थाई तरीका अभी तक बिक्सित नहीं किया जा सका है पेरा राहत का एक तरीका भसल बीमा है लेकिन इस पर सिर्फ चर्चा होती है भसल बीमा को कभी बड़े पैमाने पर लागू नहीं किया जा सका फसल बीमा के अभाव में किसानों को आपदा का मूल्य चुकाना पड़ता है जिसकी बजह से कई किसान एक ही जटके में गरीबी की रेखा से नीचे पहुँच जाते हैं भारतिये किर्सी छेत्र की यह अकेली बड़ी समस्या नहीं है भारत में सबसे तेज गती से बड़ती हुई किर्सी आबादी बता रही है कि देश की कई समस्या काभी गंभीर होती जा रही है अमेरिका की प्रिसिद्ध और विश्ब इस्तर पर ध्यान कैंद्रित करने बाले पर्यावरण अनुसंधान संगठन ने एक रिपोर्ट में यह बताया है कि बर्स 1980 से बर्स 2011 के बीच भारत और चीन की किर्सी पर निर्भर आबादी में भारी बड़ोत्तरी हुई है जहां तक भारत की किर्सी आबादी में 50 फिश्दी की भारी ब्रदी हुई है वहीं चीन की किर्सी आबादी में 33 फिश्दी का इजापा हुआ है इस रपोर्ट के मताबिक दुनिया भर में किर्सी आबादी सबसे ज़्यादा भारत में ही बड़ी है अमेरिका की किर्सी आबादी इस अबधी के दौरान 37 फिश्दी घट गई अमेरिका में बड़े पैमाने पर और धोगिक होने से किर्सी आबादी में खासी कमी संभब हो पाई है पेरा विश्ब बयापी इस तर पर भी किर्सी आबादी इस दौरान तकरीबन 12 फिश्दी घट गई है किर्सी पर निर्भर आबादी बढ़ने से इस छेतर में आए बढ़ने की बजाए घट रही है जिससे किसानों की रुची किर्सी कार्यों में घट रही है गाबों में रोजगार के बैकल्पिक घरेलू उतपाद में किर्सी छेतर की हिस्सेदारी कम होती जा रही है राष्टिय नमूना सरवेक्चन संगटन का कहना है कि 40 पिर्तिसत किसान खेती को बेहद जोखिम भरा और धुकदाई पेशा मानते हुए इसको छोड़ना चाहते हैं समस्य यह भी है कि बदलती दुनिया में हम अपनी किर्सी को ना तो आधुनिक आधारबूत सनरचना दे सकते हैं और ना ही किर्सी उतपादों को आधुनिक बाजार भेवस्ता से जोड़ सकते हैं चीन जैसे देशों में यह काम काफी तेजगती से हुआ है देश की नौकरसाही किर्सी के लिए जो योजनाएं बनती हैं उसमें से जादतर योजनाओं का किसानों के लिए कोई मतलब नहीं होता है बे तो मौसम और उसकी मार पर ही निरबर है पेरा संस्कृत बहभासा है जिसे सभी भारतिय भासाओं की जन्नी होने का गौरब मिला है जिसे ग्यान का भंडार कहा जाता है जिस भासा में हमारे धार्मिक ग्रंथों की रचना हुई है आज दैनिय इस्थती से गुजर रही है दुर्भग्य यह है कि उस संस्कृत बहभासा को अनाबसक मानकर विदेशी भासाओं को अधिक महत्व दिया जाने लगा है हिंदी पूरे देश की भासा है अंग्रेजी अंतराश्टिय भासा है इसलिए यह महत्व पूर्ण है की छेत्रिय भासाएं महत्व पूर्ण भासा है क्योंकि यह छेत्र विशेस की मात्र भासा है किंतु संस्कृत जिसे देव बानी होने का गौरब प्राप्त है ना तो राश्टिय भासा है ना अंतराश्टिय और ना किसी पृदेश की मात्र भासा है सिर्फ इसके कारण संस्कृत का त्याग कर देना चाहिए समराट असोग ने जिस ब्रहमी लिपी में अपने संदेश लिखवाई थे बहें आज लुपत हैं संभबता कुछ ऐसी ही संस्कृत भासा के साथ ना हो जाए पुलिश्टॉप